हेलो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे समुह विवाह किसे कहते हैं। इससे पहले के वीडियो में हमने जाना था एक विवाह, यानी एक समय में एक पुरुष एक महिला के साथ यदि विवाह करता है तो वह एक विवाह कहलाता है। उसके बाद हमने जाना था बहु विवाह, यानी कि जब पुरुष की संख्या ज़्यादा हो या महिला की संख्या ज़्यादा हो, यानी एक से अधिक पुरुष एक से अधिक स्त्रियों के साथ यदि विवाह करते हैं तो इस प्रकार के विवाह को बहुविवाह कहा जाता है। अब हम जानेंगे समुह विवाह किसे कहते हैं। समुह विवाह में पुरुषों का एक समूह स्त्रियों के एक समूह से विवाह करता है, यानी कि एक परिवार के जितने भी लड़के हैं वो दूसरे परिवार की जितनी भी लड़कियां हैं उन सब के साथ यदि विवाह कर लेते हैं तो इस प्रकार के विवाह को समुह विवाह कहा जाता है। समुह विवाह में प्रत्येक पुरुष प्रत्येक स्त्री का पति होता है और प्रत्येक स्त्री प्रत्येक पुरुष की पत्नी होती है, यानी सब आपस में एक दूसरे के पति पत्नी होते हैं। यह प्रथा ऑस्ट्रेलिया की जनजातियों में पाई जाती है। यहाँ पर एक कुल की सभी लड़कियाँ दूसरे कुल की भावी पत्नियाँ समझी जाती हैं। वेस्टरमार्क ने इसका अध्ययन किया है। वेस्टरमार्क का कहना है कि इस प्रकार के जो भी विवाह होते हैं वो तिब्बत, भारत और श्रीलंका आदि समाजों में भी पाए जाते हैं, देखने को मिल जाते हैं। यानी कि भारत में भी ऐसी जनजातियां हैं जिनमें इस प्रकार के विवाह पाए जाते हैं। टोडा जनजाति में इस विवाह, इस प्रकार का विवाह बहुत अधिक प्रचलित है। समुह विवाह में समूह का प्रत्येक पुरुष दूसरे समूह की प्रत्येक स्त्री का पति होता है। ऐसी स्थिति में जितनी भी संतानें पैदा होती हैं वे सभी संपूर्ण समूह की संतान मानी जाती हैं। डॉक्टर सक्सेना ने कहा है कि बहुपति विवाही समाजों में आर्थिक स्थिति में सुधार यदि हो जाता है तो पुरुष एक से अधिक स्त्रियां रखते हैं, तब बहुपति विवाह समुह विवाह का रूप ले लेता है। यदि हम सरल समझो शब्दों में समझें तो एक से अधिक पुरुष जब एक से अधिक स्त्रियों के साथ विवाह करते हैं तो यानी कि एक समूह का दूसरे समूह के साथ विवाह करना समुह विवाह कहलाता है। बहुत सारी जनजातियों में जब विवाह किया जाता है तो उन परिवारों में जितने भी उस परिवार के लड़के होते हैं उन सभी लड़कों को दूसरे परिवार की सभी लड़कियों के साथ एक साथ रीति रिवाज के साथ विवाह कर दिया जाता है। वे सभी एक घर में एक दूसरे के पति पत्नी बनकर रहते हैं। उनके उत्पन्न होने वाली संतान के सभी पुरुष पिता होते हैं और सभी महिलाएं उनकी माता कहलाती हैं। यानी कि वो उनका समूह होता है, समूह में वो विवाह करते हैं और समूह में ही अपना जीवन व्यतीत करते हैं। उनकी संपत्ति, उनका व्यवहार समूह को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं। धन्यवाद।